सानिया, ये एक तेरह साल की आठवीं क्लास में पढ़ने वाली लड़की है, जिसे नई नई चीज़ों के बारे में जानना पसंद है। मम्मी जी, सानिया की मम्मी, जिनकी उम्र लगभग चालीस साल है, जो कि शहर में रहती हैं, वो सानिया को नई चीज़ें खोजने, जानने में मदद करती हैं। कबीर सानिया का बड़ा भाई, जिसकी उम्र चौदह साल है, वो नौवीं क्लास में पढ़ता है और सानिया को नई नई चीज़ें समझने में मदद करता है। हमने जाना बल क्या है, बल कैसे कार्य करता है, बलों के गुण, एक ही दिशा में लगाए बल जुड़ जाते हैं, एक बल दूसरे से बड़ा छोटा या बराबर हो सकता है। बल वस्तु की गति बदल सकता है, आकृति बदल सकता है, दिशा बदल सकता है। बलों के रूप, संपर्क बल, असंपर्क बल के बारे में। संपर्क बल, मांसपेशीय बल, घर्षण बल, असंपर्क बल, गुरुत्व बल, स्थिर वैद्युत बल, चुंबकीय बल।
मम्मी, ये आप क्या कर रही हो?
मैं इस थैले की पतली बारीक पट्टियों को काटकर इसकी जगह चौड़ी पट्टी सिल रही हूँ।
लेकिन क्यों? ये पट्टियाँ मज़बूत नहीं है क्या?
मज़बूत तो है, लेकिन इसे कंधे पर लटकाते वक्त इसकी पतली पतली पट्टी मेरे कंधे पर बहुत ज़्यादा चुभती है। अगर चौड़ी पट्टियाँ होंगी तो कंधे पर कम दबाव पड़ेगा और कम तकलीफ़ होगी।
लेकिन थैले में वज़न तो उतना ही रहेगा ना? वज़न की वजह से कंधे पर बल भी उतना ही पड़ेगा। तो पट्टी चौड़ी करने से क्या होगा?
आओ, तुम्हें दिखाते हैं। ये लकड़ी का तख्ता है।
अब तुम इन पाँचों ईंटों को लाइन से इस तख्ते पर रख दो।
इस तरह से।
क्या तुम ईंटों के बल का कुछ खास असर देख पा रही हो? यहाँ इस तख्ते पर?
नहीं, ये तो पहले जैसा ही है।
अच्छा तो अब इन सभी ईंटों को एक के ऊपर एक रखो और देखो क्या होता है।
ये लकड़ी का तख्ता तो बीच में से नीचे झुक गया।
दोनों ही स्थितियों में वज़न तो समान ही था, फिर एक के ऊपर एक रखने पर ही बल का प्रभाव क्यों दिखाई दिया? क्या लगता है तुम्हें? ऐसा क्यों हुआ होगा?
सोचो, क्या बल का प्रभाव इस बात पर भी निर्भर हो सकता है कि वह बल कितने क्षेत्रफल पर पड़ रहा है?
यहाँ जब ईंटें ज़्यादा क्षेत्रफल में फैली थीं, तो उनके बल का प्रभाव कम दिख रहा था। और जब सारी ईंटें इकट्ठी रख दी गईं, तो इसका बल बस थोड़े से क्षेत्रफल पर था। इस कम क्षेत्रफल पर बल पड़ने से यह लकड़ी झुक गई है। दोस्तों, तो क्या इसका मतलब ये है कि जिस क्षेत्रफल पर बल लगाया जाता है वो जितना कम होगा, बल का प्रभाव उतना ही अधिक होगा?
हम्म, ठीक कहा। इसी को तो दाब कहते हैं।
अच्छा, तो इसीलिए मम्मी अपने थैले में चौड़ी पट्टियाँ लगा रही हैं ताकि कंधों पर दाब कम पड़े। हमारे स्कूल के बस्ते की पट्टी भी इसीलिए इतनी चौड़ी बनाई जाती है।
हाँ, तुम्हें याद है, चाचा के गाँव में सभी किसान सिर पर बोझ उठाकर रखने के लिए अपने सिर पर एक कपड़े को गोल लपेट कर रखते हैं, ताकि शरीर से बोझ के संपर्क का क्षेत्रफल बढ़ जाए और।
और उनके शरीर पर लगने वाला दाब कम हो जाए। मैं समझ गई भैया, इससे वो बोझ आसानी से उठा सकते हैं।
हाँ, अब तो तुम समझ गई होगी कि सुराख करने वाली औजारों जैसे चाकू और कील के किनारे हमेशा नुकीले क्यों होते हैं।
हाँ, मैं समझ गई। दोस्तों, क्या आप बता सकते हैं कि ये औजार तेज क्यों होते हैं? बताइए। भैया, मैंने पढ़ा था कि ठोस वस्तुओं की तरह तरल पदार्थ भी दाब डालते हैं। क्या हम इसके बारे में भी पता लगा सकते हैं?
हाँ बिल्कुल, आओ देखते हैं। ये बोतल लेकर हम इसे पाँच भागों में बांटते हैं। अब हम बोतल के एक भाग में एक छेद करेंगे। इस तरह। तुम क्या कर रही हो सानिया?
यहाँ जहाँ पानी ऊंचाई पर था तो पानी बोतल से कम दूरी पर गिरा था और गहराई बढ़ने पर पानी ज़्यादा तेज़ी से और ज़्यादा दूर तक जाकर गिरता है।
नीचे वाला पानी इसलिए दूर तक गिरता है क्योंकि नीचे सबसे अधिक दाब लग रहा है। निचली सतह पर ऊपर के पानी का भार है।
ओ, अच्छा तो मैं समझ गई। पानी बोतल की दीवारों और आधार पर दाब डालता है और गहराई बढ़ने के साथ-साथ दाब भी बढ़ता चला जाता है। इसलिए तो निचली परत के छेदों से ऊपरी परत की तुलना में अधिक दूर तक पानी गिरता है।
हम्म, ठीक कहा। पानी नीचे तली पर और बर्तन की दीवारों पर भी दाब डालता है।
भैया, एक बार मैंने अपनी गेंद को पानी की बाल्टी में डुबाया तो मैंने पानी के नीचे से ऊपर की तरफ़ एक धक्का महसूस किया था। इसका मतलब पानी नीचे से ऊपर की तरफ़ भी दाब लगाता है।
सानिया, तुम्हें क्या लगता है, क्या गैसें भी दाब डालती हैं? जब तुम किसी गुब्बारे को फुलाती हो तो उसका मुँह क्यों बंद करना पड़ता है?
जब हम गुब्बारे फुलाते हैं तो हवा गुब्बारे की भी आकृति बदल देती है। अच्छा, मैं समझ गई। कई चीज़ों पर बल लगाने से उनकी आकृति भी बदल सकती है। रबड़ के गुब्बारे या गेंद को दबाने पर भी तो यही होता है। ओह, मेरी गेंद, पकड़ो उसे प्लीज़। इस गेंद पर तो कोई बल नहीं लगा, फिर भी इसकी चाल धीमी होती गई और बाद में रुक गई। ये कैसे? क्या इस पर भी कोई बल लग रहा होता है?
हमारी पृथ्वी के चारों ओर भी वायु का एक आवरण है। इस वायु द्वारा लगने वाले दाब को ही वायुमंडलीय दाब कहते हैं।
अच्छा, क्या हम वायुमंडलीय दाब के बारे में और भी कुछ पता लगा सकते हैं?
अगर तुम्हारे घर के किसी कमरे में दो खिड़की या दरवाजे हैं तो क्या तुमने कभी ध्यान दिया है? अगर कोई एक खिड़की या दरवाज़ा हल्का सा खुला रह जाए और हम दूसरे खिड़की या दरवाजे को ज़ोर से बंद करते हैं तो दूसरी खिड़की या दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है।
क्या ये वायुमंडलीय दाब के कारण होता है?
हाँ, बिल्कुल। वायुमंडलीय दाब हमारे अनुमान से भी कहीं ज़्यादा है।
इस बल के नीचे हम दबकर चिपक क्यों नहीं जाते?
सानिया, इसके बारे में तुम्हारी विज्ञान पुस्तक में भी दिया गया है। तुम खुद इसके बारे में पढ़कर पता लगा सकती हो।
अच्छा। दोस्तों, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? क्या आप पुस्तक में पढ़कर इस सवाल का जवाब दे सकते हैं? बताइए।
सारांश, हमने जाना कि दाब क्या है। दाब उस क्षेत्रफल पर निर्भर होता है जिस पर बल कार्य करता है। ठोस वस्तुओं के अलावा द्रव्य और गैस भी दाब डालते हैं। वायुमंडलीय दाब के बारे में।